अब कभी नहीं छूटेंगे आपके फेवरेट टीवी शोज ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
ओ my बाबा जी, ये क्या बना दिया है मुझे? अब मैं मिस चंडीगढ़ कॉन्टेस्ट में पार्ट कैसे लूंगी? मैं बदसूरत तो नहीं हो जाऊंगी ना मम्मा?
कहाँ बदसूरत लग रही है? तू तो मेरी शेरनी बेटी है।
हाँ, शेरनी तो लग रही हूँ, कितनी बदसूरत।
बदसूरत नहीं लगनी चाहिए, क्योंकि फिर तेरे से ब्याह कौन करेगा? और वैसे भी तुझमें कोई खास टैलेंट तो है नहीं।
मम्मा,
अच्छा छोड़ ना, ये बता इतना मुंह क्यों लटका रखा है?
मुझे भूख लग रही है मम्मा,
ओह, तो क्या खाएगी बता, तेरे लिए क्या बना के लाऊं?
कुछ स्पाइसी सा खाने का मन हो रहा है।
फ्राइड राइस खाएगी?
हाँ।
मैं रज्जू के लिए भी बना के लाती हूँ, उसने भी ना 2 दिन से कुछ नहीं खाया है।
वर्ल्ड की सबसे बेस्ट मॉम से कोई नाराज हो सकता है?
मेरे बच्चों को कुछ हो गया, मैंने सारी दुनिया को तबाह कर देना है।
हेलो,
उस पार्टी की वीडियो फुटेज मांगी थी ना मैंने तेरे से। 2 दिन हो गए मेरे पुत्र को मरे, यहाँ उसका कातिल खुलेआम घूम रहा है और तुम लोग नींदें पूरी कर रहे हो।
जी बस थोड़ा टाइम दे दीजिए मैडम जी, मैं वीडियो कंपाइल करके खुद आपके पास ले आऊंगा।
कल तक अगर वीडियो नहीं मिला ना मुझे तो परसों तेरी लाश की शिनाख्त चल रही होगी। समझ में आ रही है बात मेरी?
जी मैडम जी, पूरी कोशिश करता हूँ।
रखो फोन।
सिमरत, क्या हुआ? खारिश तो कम हो गई थी ना?
पता नहीं फिर से ईचिंग शुरू हो गई चाची, दर्द भी हो रहा है।
अच्छा, अब ठीक लग रहा है?
नहीं चाची, बहुत खारिश हो रही है।
और किचन में कौन काम कर रहा है? कम वक्त पंखा चला लो।
चाची बहुत जोर से खारिश हो रही है, प्लीज कुछ करो ना,
अब
दर्द भी हो रहा है।
तू, तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे बने हुए खाने में पानी डालने की?
आंटी जी मैं
मेरी तो समझ में नहीं आ रहा इस घर में चल क्या रहा है। तू बार बार आके मेरे मुंह क्यों लगती है? क्या दुश्मनी निकाल रही है तू मुझसे? और अब क्या मैं इस घर में खाना भी नहीं बना सकती चैन से? मेरा सारा खाना खराब कर दिया।
क्या हो गया मम्मा, क्या हो गया?
तेजी, तेरी देवरानी को अगर मेरे यहाँ रहने से कोई प्रॉब्लम है ना तो मैं आज ही तान्या को लेकर चली जाती हूँ।
क्यों?
पर एक बात ध्यान रखना, ये घर मेरी सहेली का भी है। तुझे पता है ना उसने 2 दिन से कुछ नहीं खाया। मैं उसके लिए फ्राइड राइस बना रही थी और आके इसने पानी डाल के मेरा सारा खाना खराब कर दिया। लेकिन मैं भी किससे शिकायत कर रही हूँ, तुझे तो heer की कोई गलती नजर आती ही नहीं है। अब मैं ना और बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करूंगी, मैं जा रही हूँ उस घर से। पर एक बात दोनों कान खोलकर सुन लो, अगर रज्जो की तबीयत खराब हुई, उससे कुछ हुआ तो तुम दोनों उसकी जिम्मेदार होगी। तान्या, तान्या बैग पैक कर।
मम्मा, मम्मा मेरी बात सुनिए मम्मा प्लीज।
नहीं, एक मिनट नहीं रुकूंगी अब इस घर में। अरे कोई गाड़ी मंगवाएगा या वो भी मैं खुद मंगवाऊं?
मम्मा सुनो ना, मम्मा ऐसे नाराज होते नहीं है प्लीज।
तान्या, तान्या तू आएगी या नहीं?
परनीत, क्या हो गया? इतने गुस्से में क्यों है और कहाँ जाने की बात कर रही है?
वीर जी, अब मैं इस घर में एक मिनट नहीं रुकूंगी, मेरी बहुत बेइज्जती हो गई है। तान्या तू आ रही है या मैं जाऊं?
क्या हुआ मम्मा, मुझे भूख लग रही है और आप कब से सामान सामान कर रहे हो।
तुझे भूख की पड़ी है, मैं यहाँ एक मिनट नहीं रुकूंगी।
अच्छा परनीत, ठंड रख और मुझे बता क्या हुआ।
नहीं वीर जी, आप तो अपनी नई बहू heer के साथ ही खुश रहिए, मुझे मेरी इज्जत बहुत प्यारी है, मैं तो यहाँ एक मिनट नहीं रुकूंगी।
अब क्या किया इसने?
मैं ना, अब मैं कुछ बोलूंगी ना तो सब कहेंगे मैं सबको भड़का रही हूँ।
मम्मा प्लीज आप शांत हो जाओ, क्या हो गया? आप ऐसे नाराज नहीं होते। अच्छा अच्छा सुनो, थोड़ा शांत हो जाओ, मैं बात करती हूँ। heer, मुझे सच में समझ नहीं आ रहा तुमने ऐसा क्यों किया। मम्मा मम्मी जी की बेस्ट फ्रेंड है, हमारे घर आती जाती रहती है, किचन में चली गई, खाना बना लिया तो क्या हो गया? तुम्हें उनके खाने को खराब नहीं करना चाहिए था। अच्छा बात को ज्यादा खींचते नहीं है, है ना? अपोलोजाइज टू हर, मम्मा से माफी मांगो। आओ। हाँ मांग रही है वो माफी।
Heer माफी मांगो।
जब मेरी कोई गलती नहीं है तो मैं माफी क्यों मांगूंगी? मैं माफी नहीं मांगूंगी।
तो तुमने मम्मी जी की कढ़ाई में पानी नहीं डाला था?
हाँ, मैंने ही डाला।
और तुम्हें लगता है कि ये सब करने के बावजूद तुम्हारी कोई गलती नहीं है?
नहीं, मैंने जो भी किया बिल्कुल सही किया।
ये तो मैंने कभी सोचा ही नहीं था कि तेजी को heer से अलग करना इतना आसान होगा। देखा, मैंने कहा था ना, हो गया ना साबित। ये लड़की है ही ऐसी, इसने जानबूझ के मेरा काम बिगाड़ा। अब इतनी बेइज्जती सहन करने के बाद ना मैं एक मिनट नहीं रुकूंगी।
मम्मा एक मिनट, ऐसा कुछ नहीं। और heer तुम उनसे माफी मांग लो।
दीदी मेरी बात का यकीन मानिए, मैं आंटी जी की इंसल्ट नहीं करना चाहती थी। जब घर में बच्चों को माता आती है ना तो खाना बनाते वक्त तड़का नहीं लगाते। इनफैक्ट नॉनवेज भी नहीं बनना चाहिए, बिल्कुल सात्विक खाना बनना चाहिए। दीदी मैंने जो भी किया सिर्फ सिमरत के लिए तो किया। आप एक बार डॉक्टर से पूछ लीजिए ना।
बस इसने बहाना बनाया और तेरा दिल तो पिघल गया होगा। सच तो ये कि कल की आई लड़की ने तुझे पूरी तरह से अपने बस में कर लिया है।
मम्मा ऐसा कुछ नहीं है, मैं डॉक्टर से बात करती हूँ, सब क्लियर हो जाएगा।
डॉक्टर साहब, घर में अगर किसी को चिकन पॉक्स हो तो तड़का नहीं लगाते क्या?
जरनैल, लाउड स्पीकर ऑन करो।
जब घर में बच्चों को माता आती है, उस घर में खाना बनाते समय तड़का नहीं लगाते हैं। इनफैक्ट नॉनवेज वगैरह भी नहीं बनाना चाहिए। बिल्कुल सात्विक खाना खाना चाहिए। मेरी तो यही रिक्वेस्ट है आप लोगों से, आप लोग ऐसा ही करें।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री।